नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार अपने राजनीतिक विश्लेषक शशांक तिवारी के साथ यहाँ मौजूद हूँ। हमने अभी पिछले वीडियो में राजधानी रायपुर की चार सीटों का एक विश्लेषण किया था, जिससे आपको थोड़ी बहुत जानकारी मिलेगी, कुछ हमारी समझ मिलेगी। फैसला आपको खुद को करना है। वो राजधानी रायपुर की चार सीटें हो गई, लेकिन रायपुर की सीटों से लगी हुई चार ऐसी और सीटें हैं। रायपुर जिले की, दुर्ग जिले की चार और ऐसी चर्चित सीटें हैं जिन पे आज बात करना जरूरी है, जिनके बारे में लोगों की उत्सुकता बाकी कई सीटों के मुकाबले ज़्यादा है।
जी।
ऐसी चार सीटें हैं, उनके बारे में हम अभी बात करेंगे आपसे। इसकी शुरुआत मैं करता हूं रायपुर जिले की एक सीट है उसमें से, इन चार में से, वो है धरसीवां।
जी।
धरसीवां बड़ी दिलचस्प सीट है। भाजपा के देवजी पटेल वहाँ से बड़े ताकतवर विधायक थे और पिछले विधानसभा चुनाव को हारने के पहले तक वो गुजराती समाज के शायद अकेले विधायक थे विधानसभा में किसी भी पार्टी के, ऐसा ही था।
जी। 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 बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
पहले धमतरी में रह चुके हैं गुजराती समाज के और विधायक, लेकिन देवजी पटेल जो हैं वो गुजराती समाज के, भाजपा के धरसीवां इलाके के ताकतवर विधायक थे।
जी। जी।
वो सत्ता में कुछ समय नहीं थे, लेकिन अपनी पार्टी की फजीहत करते रहते थे विधानसभा में।
बिल्कुल।
शायद उत्कृष्ट विधायक का उनको अवार्ड भी मिला था विधानसभा में, ऐसा ही था।
मिला, बिल्कुल मिला है। जी।
उनको टिकट नहीं दी है पार्टी ने, बीजेपी ने। ये उम्मीद कर रहे थे बहुत सारे लोग कि वो बागी होकर लड़ लेंगे, लेकिन उन्होंने लड़ना तय नहीं किया।
बिल्कुल।
फार्म शायद लिया था देवजी पटेल ने, फार्म लिया था लेकिन उन्होंने भरा नहीं फार्म।
फॉर्म लिया था। जी।
ऐसे धरसीवां विधानसभा क्षेत्र से जो रायपुर से लगा हुआ है, जो औद्योगिक क्षेत्र जहाँ पे आता है, वहाँ से भाजपा के उम्मीदवार हैं अनुज शर्मा।
जी।
अनुज शर्मा का नाम छत्तीसगढ़ में तमाम लोग जानते हैं। वो गायक हैं, फिल्म कलाकार हैं, वो उनका चेहरा जाना माना है। छत्तीसगढ़ी भाषा की पांच फिल्में जो सिल्वर जुबली जिन्होंने पूरी की है, उसमें से चार फिल्मों के एक्टर हीरो अनुज शर्मा रहे हैं। ये बहुत जाना माना चेहरा है ये अनुज शर्मा। राजनीति में भी कुछ महीने पहले ही आए हैं। जिस दिन वो आए, पार्टी ज्वाइन की हमने, उसी दिन उनका इंटरव्यू आपको दिखाया था हमारे न्यूज़ रूम से, तब स्टूडियो नहीं बना था। अनुज शर्मा वहाँ भाजपा के विधायक हैं। न केवल देवजी पटेल बल्कि एक रिटायर्ड आईएएस अफसर गणेश शंकर मिश्रा भी वहाँ से भाजपा की टिकट चाहते थे।
चाहते थे, बिल्कुल।
उन्होंने खासी मेहनत भी की थी, लेकिन टिकट मिली अनुज शर्मा को। शायद दोनों ही पार्टियों ने ये पैमाना बनाया है कि जीत की संभावना जिसकी ज़्यादा है उसको टिकट दी जाए। यहाँ से कांग्रेस की विधायक जो हैं छाया वर्मा हैं, जो कि पहले राज्यसभा सदस्य रह चुकी हैं, ऐसे ही है ना, राज्यसभा सदस्य रह चुकी हैं।
जी। बिल्कुल।
वो बलौदा बाजार, जो धरसीवां के पास की एक दूसरी कॉन्स्टिट्यूंसी है, अलग जिले की बलौदा बाजार, वहाँ से वो लड़ना चाहती थी, लेकिन वहाँ शैलेश नितिन त्रिवेदी उन पर भारी पड़े कांग्रेस पार्टी के, और छाया वर्मा को यहाँ आना पड़ा धरसीवां में।
जी। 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 जी।
धरसीवां में कांग्रेस की विधायक थी अनीता शर्मा, जो सिटिंग एमएलए थी पिछले अभी मौजूदा विधान जो विधानसभा थी उसमें, उनकी टिकट काट के कांग्रेस ने छाया वर्मा को दी है।
जी। जी।
भाजपा से अनुज शर्मा है, एक कुर्मी एक ब्राह्मण। अब जोहार छत्तीसगढ़ पार्टी जो है उसके अमित बघेल जो कि उसके मुखिया हैं, सर्वे सर्वा हैं, वो यहाँ पे हमारे साथ इस स्टूडियो में थे।
जी। जी।
उन्होंने 36 सीटें जीतने का दावा किया है छत्तीसगढ़ में। मैंने उनको कहा भी था कि हम आपका ये वीडियो दिखाएंगे रिजल्ट आने के बाद में कि आपको 36 में से कितनी मिलती हैं। तो वो भी वहाँ से लड़ रहे हैं। जोहार छत्तीसगढ़ के अमित बघेल औद्योगिक क्षेत्र है, औद्योगिक क्षेत्र में उनका पहले से काम चलते रहा है।
जी।
वहाँ से बसपा के भी गुणदेव मेरिसा हैं, जनता कांग्रेस के अब्दुल अमीन हैं, ऐसे और कैंडिडेट भी हैं।
जी।
वहाँ ऐसा माना जा रहा है कि छाया वर्मा का भी कुछ लोग विरोध कर सकते हैं, कांग्रेस में कुछ मान रहे हैं, अनुज शर्मा का तो विरोध हो ही रहा है। क्या स्थिति है धरसीवां की?
अब छाया वर्मा एक बार धरसीवां से चुनाव लड़ चुकी हैं और जिला पंचायत की अध्यक्ष भी रही हैं।
हाँ।
और आपको बता दूं जो सिटिंग एमएलए हैं अनीता शर्मा, ये दोनों से अच्छी, दोनों की अच्छी ट्यूनिंग रही रही है।
हाँ। हाँ। हाँ।
जब टिकट वितरण के, जब टिकट के प्रत्याशी चयन की प्रक्रिया चल रही थी तो दोनों दिल्ली में एक ही कमरे में रुके हुए थे।
हाँ। हाँ।
वो छाया वर्मा, हाँ, और वो बलौदा बाजार से टिकट चाह रही थी और ये अपना रिपीट होना चाह रही थी।
अनीता शर्मा और छाया वर्मा। अच्छा। हाँ, धरसीवां से, हाँ।
खैर टिकट ऐसी परिस्थितियाँ ऐसी बन गई कि इनको यहाँ आना पड़ा और उनकी टिकट कट गई अनीता शर्मा की, लेकिन विरोध बिल्कुल नहीं हुआ, विरोध बिल्कुल नहीं कर रही।
हाँ। हाँ। हाँ।
और छाया वर्मा का साथ
जो मौजूदा विधायक हैं वहाँ की, वो विरोध इनका नहीं कर रही हैं।
विरोध नहीं कर रही, नहीं कर रही और छाया वर्मा के साथ भी दे रही है।
हाँ। अच्छा।
और इन सब के बीच में जोहार छत्तीसगढ़ अमित बघेल के चर्चा में आते हैं।
हाँ।
ये कुर्मी समाज के हैं,
ये कुर्मी समाज के हैं अमित बघेल, और कुर्मी समाज के वोट यहाँ धरसीवा में काफ़ी हैं।
काफ़ी हैं।
हम्म।
इसमें ये चीज़ ये है कि ये पहले भाजपा में थे अमित बघेल, प्रदेश के प्रदेश भाजपा के किसान मोर्चा के महामंत्री रहे, तो काफ़ी सक्रिय रहे और ख़ास करके छत्तीसगढ़ क्रांति सेना गठन के बाद खूब सक्रिय रहे, करीब करीब छः एक महीने तक तो जेल में रहे।
अमित बघेल, अच्छा। अच्छा। हाँ। हाँ।
तो सबसे ज़्यादा कहीं सक्रियता रही तो इसी विधानसभा में धरसीवां, क्योंकि उरला सिलतरा इंडस्ट्रियल बेल्ट भी है और किसान और अलग अलग विषयों को लेकर छत्तीसगढ़िया सबको लेकर काफ़ी ये आंदोलन करते रहे हैं।
धरसीवा इलाके में रही। हाँ।
अब ये इनके अलावा जो भाजपा से है अनुज शर्मा, अनुज शर्मा लोकप्रिय तो हैं, पहचान छत्तीसगढ़ी फ़िल्मों के कारण उनकी पहचान गांव-गांव तक वैसे ही पहले ही उपस्थिति हो गई थी।
हाँ। हाँ। बिल्कुल। हम्म।
और अभी पहले ये हुई थी कि भाजपा भाजपा से इनको सहयोग नहीं मिल पा रहा था अनुज को, क्योंकि बहुत सारे टिकट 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 के दावेदार काफ़ी थे और सब विरोध कर रहे थे, तो वो इस लेकिन अब जैसे चुनाव नज़दीक आते आ गए सब इनका सहयोग कर रहे हैं।
अच्छा, ताज़ा ताज़ा पार्टी में आए थे। हम्म। अच्छा।
वेदराम मनहरे आपको मालूम होगा जो आरंग से टिकट, वो इनके चुनाव संचालक रहे हो गए और वो ब्लॉक चिन्ह ब्लॉक अध्यक्ष भी रहे, जनपद अध्यक्ष भी रहे खुद भी, तो कुल मिला के इनकी स्थिति भी मजबूत है, अब अच्छी है।
हाँ, आरंग, आरंग वाले। अच्छा, ठीक है
तो छाया वर्मा पहचान के संकट नहीं है, राज्यसभा सदस्य रही हैं, उनके पहले जिला पंचायत अध्यक्ष के रूप में और कांग्रेस प्रत्याशी के रूप में काफ़ी काम भी किया था, जानकारी भी है।
ना। हाँ। हाँ। हाँ,
तो कुल मिला के मुकाबला नज़दीकी है और इन सब के बीच में अमित बघेल की प्रभावी उपस्थिति मौजूदगी दिख रही है।
मौजूदगी है। लेकिन क्यों ऐसा लग रहा है ना कि ये अमित बघेल जितने वोट पाएंगे वो छाया वर्मा का नुकसान ज़्यादा होगा।
जी। छाया का भी, छाया वर्मा का भी हो सकता है, भाजपा का भी हो सकता है, बिल्कुल बिल्कुल रहे हुए हैं।
भाजपा के भी वोट मिल सकते हैं अमित बघेल को, क्योंकि पहले पार्टी में रहे हैं। अच्छा, और बसपा और जनता कांग्रेस के भी वोट कट सकते हैं।
है वो जब बसपा का भी अपना एक वोट रहा है उस इलाके में, तो वो कमिटेड वोट है, वो उनको मिलेंगे।
हम्म। हम्म। यानी मुझको ये याद पड़ रहा है कि अनुज शर्मा जो हैं ये फिल्मों में कलाकार के अलावा इनका स्टेज प्रेजेंस बहुत बड़ा है।
जी। हम्म।
ये स्टेज पे आके गाना गाना, संगीत के कार्यक्रम पेश करना, ये धार्मिक गाने वगैरह भी बहुत गाते हैं।
जी। जी, इसके अलावा यही है कि अगर ये प्रचार में जा रहा है तो स्वस्फूर्त भीड़ जुड़ जा रही है, दूसरों को दूसरों को
जुट जा रही है, चेहरा लोग देखना चाहते हैं, हाथ मिलाना चाहते हैं।
दूसरों को मंडली लेके जाना पड़ रहा है, इनके साथ वैसा नहीं है, तो ये इनके साथ मंडली है, तो इनको सहयोग तो अच्छा मिल रहा है।
हाँ, ये अपने आप में मंडली है। हाँ, ये रायपुर से लगी हुई सीट धरसीवां।
जी।
अब हम आते हैं दुर्ग जिले चले चलते हैं, यहाँ से उतर के दुर्ग जिले चलते हैं। वहाँ भिलाई की सीट पे पहले आते हैं, भिलाई विधानसभा, जिसमें देवेंद्र यादव विधायक हैं कांग्रेस के, वो अभी कैंडिडेट भी हैं।
कैंडिडेट।
भाजपा के प्रेम प्रकाश पांडे ये विधानसभा अध्यक्ष रहे हुए हैं, कई बार विधायक रहे हुए हैं।
जी।
ये काफ़ी जाने माने हैं भिलाई के इलाके में, लगातार सक्रिय रहते हैं, इनके घर में लोगों की भीड़ रहती है। भिलाई के विधायक का ये कैरेक्टर रहता है कि लोगों की भीड़ उनके यहाँ लगी ही रहती है। यहाँ पे जनता कांग्रेस के जहीर खान हैं और भी दर्जन भर कैंडिडेट हैं। अब मेन मुकाबला मुझको यहाँ पे जो दिख रहा है वो दिख रहा है देवेंद्र यादव कांग्रेस के मौजूदा विधायक और भाजपा के भूतपूर्व विधायक प्रेम प्रकाश पांडे में, जो कि विधानसभा अध्यक्ष भी रहे हुए हैं। क्या स्थिति है भिलाई विधानसभा में?
ये दूसरी बार आपस में टकरा रहे हैं, पिछली बार भी थे, पिछली बार भी हारा के करीब करीब तीन हज़ार के आसपास वोटों से हारे थे, नहीं थी।
पिछले बार भी, पिछले बार प्रेम प्रकाश पांडे को हरा के ही देवेंद्र यादव आए थे। लंबी लंबी जीत नहीं थी। हम्म।
देवेंद्र मेयर भी रह चुके हैं भिलाई नगर निगम के, और अभी कुछ महीनों से, कुछ महीने मतलब साल डेढ़ साल से विवादों में भी रहे हैं।
हाँ। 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 हाँ।
एक तो कोल स्कैम में इनका नाम आया, ईडी ने उनको चार्जशीट में नाम आया है,
ईडी के चार्जशीट में इनका नाम आया है। हालाँकि कोई कार्रवाई अभी तक नहीं हुई है, लेकिन नाम इनका कोर्ट में पेश कर दिया है ईडी ने।
पेश किया जी। और दूसरा जो है वो अभी सेक्स सीडी को लेके भी आए हैं, तो इसका बहुत पुरजोर तरीके से खंडन भी किया और वो
मुझको लगता है कि वो देवेंद्र यादव को बदनाम करने की एक बड़ी ओछी हरकत थी, जब एक सीडी गढ़ी हुई सीडी, जितने कागज़ लैब की, फोरेंसिक लैब की रिपोर्ट जो देवेंद्र यादव ने सामने रखी है, तो वो रिपोर्ट जो है वो देवेंद्र यादव को उसमें पाक साफ बताती है इस सेक्स सीडी में।
ओछी जी। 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 जी।
और उन्होंने बड़ा रोते हुए ये किया था। मुझको भी लगता है कि चुनाव में इस तरह से सेक्स सीडी गढ़ कर देवेंद्र यादव को बदनाम करने की कोशिश जो है वो उसको देवेंद्र यादव ने नफ़ा नुकसान नहीं उसका उठाया, उसके बारे में एक फोरेंसिक रिपोर्ट सामने रखी, साबित किया कि ये वो नहीं है, उनके नाम पे ये ज़बरदस्ती फैलाई जा रही है ये।
जी। जी। जी जी।
और उन्होंने कहा कि मैं ऐसे ही राजनीति करना नहीं चाहता हूँ, इससे अच्छा मैं राजनीति छोड़ दूंगा, रोते हुए उन्होंने कहा था।
जी।
मजबूत नेता हैं, रोते हुए उन्होंने कहा था, ऐसा ही था।
जी। बिल्कुल।
हाँ, तो अब यहाँ पे क्या स्थिति है? प्रेम प्रकाश पांडे जो हैं, मुझको क्यों याद पड़ रहा है कि प्रेम प्रकाश पांडे के बेटे मनीष, ये भी पिछले कई सालों से अपने पिता की कॉन्स्टिट्यूंसी में काम कर रहे थे, अपना खुद का भी नौजवानों की टोलियां उन्होंने बनाई थी, कुछ क्रिकेट के बड़े आयोजन भी वो करवाते आए थे।
जी। जी। बनाई हुई थी, करवाते रहे, बिल्कुल।
और एक नौबत ऐसी भी मानी जा रही थी कि अगर प्रेम प्रकाश पांडे को पार्टी टिकट नहीं देगी तो उनके बेटे को भी दे सकती है, ऐसी चर्चा थी ना?
दे सकती है, इस तरह चर्चा थी।
हाँ।
और प्रेम प्रकाश पांडे सक्रिय रहे, एक राम दरबार नाम से अलग से वो संगठन भी बनाया हुआ है, तो हिंदूवादी सोच के नेता हैं भी हैं।
अच्छा। हम्म।
और प्रेम प्रकाश पांडे के साथ ये है, वो थोड़ा सैद्धांतिक आदमी है कि मैंने विधानसभा अध्यक्ष के रूप में भी देखा है, मंत्री के रूप में भी बड़ा नज़दीकी से देखा हूँ कि उसके ऊपर आप ना व्यक्तिगत दूसरे आरोप लगते नहीं हैं।
हाँ। हाँ। बिल्कुल। नहीं, मेरा इनके साथ रात को दो दो बजे तक बैठना था। हम केवल सैद्धांतिक संवैधानिक मुद्दों पे बातचीत करते थे, बहस करते थे।
बिल्कुल। जी।
मैंने किसी तरह का ऐब उनमें नहीं देखा, मैंने किसी तरह की ओछी बातचीत उनके मुंह से नहीं सुनी है, मैंने नहीं सुनी है, बाकी का मुझको नहीं मालूम है।
बिल्कुल। जी। जी। जय जनता कांग्रेस से हैं जहीर खान, एक नया नाम, ये युवक कांग्रेस अध्यक्ष रहे हैं।
हाँ। अच्छा।
हाँ, जो, जो वो मुस्लिम वोटर भी काफ़ी हैं।
हाँ।
और इसके अलावा जो मुख्य मुकाबला ये दोनों के बीच में ही है।
हम्म।
और ये हाल फिलहाल ये जो खास करके भिलाई, भिलाई एरिया में सबसे बड़ा ज़्यादा महादेव है, जो महादेव ऑनलाइन सट्टा चर्चा में है, ये इसको लेके ये एरिया इलाका काफ़ी कुख्यात रहा है।
हम्म। हाँ। जो चर्चा में है और सरकार के ऊपर आरोप लग रहे हैं जिसको लेकर। हाँ।
पूरा भिलाई ही उसका ईपी सेंटर है, जैसे भूकंप का केंद्र रहता है, ऐसा महादेव सट्टा का ईपी सेंटर भिलाई है।
एपी सेंटर है। जी। और हर दूसरे तीसरे नौजवान के हाथ में आप किसी तरह का ऑनलाइन सट्टा से जुड़ा गेम देख सकते हैं।
हाँ, और सैकड़ों नौजवान के हाथ में डेढ़ दो लाख का आईफोन देखा जा सकता है।
बड़े बड़ी संख्या में बिल्कुल बहुत सारे दुबई चले गए, इधर उधर आए हुए हैं।
सैकड़ों लोग दुबई जाके आए हुए हैं। हाँ।
और तो इन सब के बीच में ये चुनाव है हो रहा है।
हम्म।
काफ़ी आरोप प्रत्यारोप
लेकिन देवेंद्र यादव को जो चार्जशीट किया है ईडी ने, वो एक दूसरे केस में किया है।
जी। कोल स्कैम में किया है, कोल स्कैम में।
हाँ, लेकिन इनके यहाँ भी जांच हो चुकी है, इनके यहाँ, इनके भाई के यहाँ कई तरह की जांच हुई है।
बहुत सारे जांचों से घिरे हुए हैं, बहुत सारे जांच हैं इनसे।
हाँ हाँ।
तो खैर ये अब आगे भी
प्रेम प्रकाश पांडे ऐसे किसी विवाद या किसी जांच या किसी आरोप में नहीं है अब तक।
अब तक नहीं है सामने आया।
अब तक यानी अब तो उम्र भी साठ साल उनकी पार हो रही होगी।
बिल्कुल हाँ बिल्कुल
हम ही लोगों के समय में कॉलेज वगैरह की राजनीति करते थे ये, तो काफ़ी उम्र निकल गई है बिना विवाद के।
बिल्कुल बिल्कुल
उसको अब तक बोलना थोड़ा ज़्यादती होगी, यानी काफ़ी हो गया है अब तो।
बिल्कुल। तो अब चूँकि अब हर तरह का वो चल रहा है यहाँ पे, इसलिए मुकाबला यहाँ काफ़ी नज़दीकी है पिछली बार की तरह।
हाँ, ऐसा ऐसा यानी हम या और, और एक दूसरी दिलचस्प बात समझ लीजिए कि देवेंद्र यादव और प्रेम प्रकाश पांडे ये दोनों ही बिहार मूल के लोग हैं।
जी जी।
ये भिलाई जो है उसकी बड़ी खूबी है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जवाहरलाल नेहरू ने भिलाई इस्पात संयंत्र बनाया था, उसमें देश भर से काम करने के लिए लोग आए। और मैं आपको बतलाऊं, पूरे छत्तीसगढ़ में कोई एक अकेला छोटा सा कॉलोनी है, बीएसपी की कॉलोनी, उसमें पूरे देश के हर प्रदेश से आए हुए लोग बसे हैं।
जी। जी।
उतनी विविधता आपको कहीं देखने नहीं मिलेगी। वो एक मिनी इंडिया किस्म का है।
जी।
वहाँ सरोज पांडे वहाँ से मेयर रही हैं दुर्ग भिलाई से, वो दुर्ग से, वो दुर्ग भिलाई की राजनीति करती हैं, वो कई तरह के चुनाव लड़ी हैं, जीती हैं, राज्यसभा पहुंची हैं।
जी। जी। जी।
तो वो जो है वो गैर छत्तीसगढ़ी मूल के जो लोग हैं उनके लिए भिलाई में बड़ा स्वागत है। लोग भिलाई को एक संकीर्ण छत्तीसगढ़िया ही चलेगा ऐसा नहीं रखते हैं, उससे मुक्त है भिलाई।
बिल्कुल।
बाकी प्रदेश को भी रहना चाहिए ऐसा। खैर वो ज़्यादा लंबी चर्चा मैं नहीं करता। ये हो गया भिलाई विधानसभा का हाल, ठीक है।
जी। जी।
यहाँ पे कई प्रदेश के वोटरों की विविधता है, कई धर्मों के लोगों की विविधता है यहाँ पे।
बिल्कुल, हर समाज के हैं, बिल्कुल। जी।
चलिए अब हम आते हैं दुर्ग ग्रामीण विधानसभा, जहाँ से मौजूदा गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू विधायक हैं। भाजपा के ललित चंद्राकर शायद नए कैंडिडेट हैं ये।
जी।
यहाँ से जोहार छत्तीसगढ़ के कामेश्वर साहू हैं, आम आदमी पार्टी से संजीत विश्वकर्मा हैं, शायद दर्जन भर और भी कैंडिडेट हैं। लेकिन मैं थोड़ा परिचय की शुरुआत करूंगा ताम्रध्वज साहू से। ताम्रध्वज साहू साहू समाज के एक बड़े नेता हैं, कांग्रेस पार्टी के और भी बड़े नेता हैं वो।
बिल्कुल। जी।
आपको ध्यान होगा कि जिस वक्त छत्तीसगढ़ में कांग्रेस 10 लोकसभा सीटों को खो बैठी थी। उस वक्त भी ताम्रध्वज साहू लोकसभा सीट जीतकर लोकसभा पहुँचे थे। ठीक है, ये वो छत्तीसगढ़ से अकेले लोकसभा सदस्य थे, ऐसा महत्व था उनका।
बिल्कुल।
उस वक्त से वो खड़गे, राहुल, सोनिया, प्रियंका सबकी नज़रों में है। लोग जानते हैं कि छत्तीसगढ़ में सब हार गए थे, 10 सीट हार गई थी कांग्रेस, ताम्रध्वज जीत के पहुंचे थे।
बिल्कुल।
शायद इसीलिए ताम्रध्वज साहू को कांग्रेस के ओबीसी प्रकोष्ठ का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया था।
बिल्कुल।
और ताम्रध्वज साहू सीडब्ल्यूसी कांग्रेस कार्य समिति, जो कि पार्टी की सबसे बड़ी बॉडी मानी जाती है, उसके भी सदस्य थे।
जी।
और आपको अगर याद ना हो तो 2018 का जब चुनाव हुआ था, जब दिल्ली में ये तय करने के लिए बैठक हुई कि छत्तीसगढ़ से मुख्यमंत्री किसको बनाया जाए, उसमें चार दावेदार थे, ताम्रध्वज साहू, bhupesh baghel, टी एस सिंहदेव और चरणदास महंत। मैं महत्व के क्रम में नहीं बोल रहा हूँ, जो याद आ रहा है उस क्रम में मैं बोल रहा हूँ इसको। इन चारों नामों के बीच में विचार विमर्श हुआ।
बिल्कुल।
इन चारों में विचार विमर्श होकर ताम्रध्वज साहू का नाम तय किया गया था। ताम्रध्वज साहू का नाम तकरीबन घोषित हो गया था। उनके घर ढोल बज रहे थे, फटाके फूट रहे थे, मिठाई बट रही थी।
जी।
इसके बाद भूपेश और सिंहदेव ने मिल के जाके खरगे से मुलाकात की, कहा कि हम दोनों में से किसी को बनाइए, नहीं तो हम न मंत्री बनेंगे, न विधानसभा अध्यक्ष बनेंगे, न पार्टी अध्यक्ष बनेंगे। कुछ ऐसी चर्चा थी, इसी तरह की चर्चा थी।
बिल्कुल। इसी तरह के चल
तो ताम्रध्वज साहू जो हैं, उनके सामने परोसी गई थाली को खींच लिया गया था।
जी।
वो गृह मंत्री और पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर बन के रह गए थे, लेकिन उन्होंने इस पाँच साल में इसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की, कोई साजिश नहीं की, कोई गुटबाजी नहीं की। वो पार्टी के वफादार बने रहे इतना सब होने के बाद भी। तो मुझको लगता है कि पार्टी के जो वफादार वोटर हैं वहाँ के दुर्ग ग्रामीण के, वो ताम्रध्वज साहू को देखेंगे। दूसरी बात यह है कि वो साहू समाज के भी बड़े नेता हैं। अब आप बतलाओ कि यहाँ क्या स्थिति है शशांक?
भाजपा से ललित चंद्राकर, ये भी मूलतः संगठन के आदमी हैं, भाजपा के भाजपा के महामंत्री रह चुके हैं।
हम्म। कांग्रेस, भाजपा संगठन के। हम्म। हम्म।
और ताम्रध्वज तो जाना पहचाना नाम है।
हाँ।
पहले धमधा से जीते, धमधा के बाद बेमेतरा गए, बेमेतरा से एक बार जीते, एक बार हारे, और हारने के बाद तुरंत लोकसभा लड़ाए तो लोकसभा जीते, फिर दुर्ग ग्रामीण आए, दुर्ग ग्रामीण से जीते।
हाँ। लोकसभा लड़े, जीते। हाँ।
और पिछली बार भी ठीक ठाक मार्जिन थी, बाईस पच्चीस हज़ार के आसपास की मार्जिन थी।
अच्छा।
और इस बार फिर मैदान में हैं और
कोई मुझको बोलता है कि ये काफ़ी विनम्र है बातचीत वगैरह में।
बिल्कुल सहज हैं।
हाँ, मेरे से इनकी रूबरू बातचीत नहीं हुई है कभी, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि लोग कहते हैं ऐसा।
जी। जी, सहज सरल हैं ज़्यादा।
हाँ।
अब मंत्री के रूप में तो बहुत ज़्यादा सफल दिखते नहीं हैं, रहे हैं, मतलब कोई ऐसा उल्लेखनीय काम दिखता हो, प्रचारित हो।
हाँ। हाँ।
गृह विभाग, गृह महकमा है जो खास करके बदनामी वाला ज़्यादा रहता है।
हाँ।
बीरनपुर कांड में ये नहीं गए, उसको लेकर काफ़ी आलोचना भी हुई।
हाँ, मैं हैरान हूँ थोड़ा सा कि एक साहू परिवार के लड़के की हत्या हो गई सांप्रदायिक तनाव में, और ये साहू समाज के रहते और गृह मंत्री रहते हुए, गृह मंत्री जो है चाहे वो विभाग वो चला रहे हों चाहे कोई और चला रहे हों, गृह विभाग की तो जिम्मेदारी बनती थी किसी हिंसा में जाने की।
जी। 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 जी।
ये साहू समाज के होके गृह मंत्री होते हुए भी वहाँ क्यों नहीं गए बीरनपुर में?
अब वो चाहे जो वजह जो भी हो, सामने कभी उन्होंने कुछ कहा भी नहीं, लेकिन समाज के लोगों की बैठक लेके घोषणा वगैरह जिस तरह की करवाना था वो किए हैं, नौकरी वगैरह बीरनपुर कांड के हिसाब।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ठीक है, अब यह इसको लेके आलोचना भी हुई है कि वो नहीं है।
हाँ। हम्म।
तो अब यहाँ शहर और ग्रामीण दोनों इलाका आता है।
हाँ।
रिसाली इलाका नगर निगम का, वो भी शहरी है और गांव भी हैं काफ़ी पर उतई उतई भी आता है, उतई।
हाँ, वो शहरी है। हाँ। उतई वगैरह शायद आता है क्या इसमें? हाँ।
तो कुल मिला के ये इस बार भाजपा यहाँ काफ़ी मेहनत कर रही है, संगठन में पूरी ताकत झोंकी है।
हाँ। हम्म।
यहाँ सबसे पहली सभा इसी इलाके में हुई थी अमित शाह की, चुनाव के प्रणाली के पहले।
अमित शाह की। लेकिन इसी से लगे हुए स्टेडियम में शायद प्रियंका गांधी की सभा भी हुई थी, लगा ही हुआ है भिलाई, सब मिला जुला है, कोई अब बस्ती अलग बटी हुई नहीं है, कोई फासला नहीं है इनमें।
बिल्कुल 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 मिला जुला है, नहीं है, नहीं। और भाजपा यहाँ एकजुटता दिखाने की कोशिश कर रही है और दिख भी रही है थोड़ा सा, इसलिए पहले जैसा आसान आसान जीत मुझे नज़र नहीं आ रही है।
हम्म।
यदि
हाँ, मैं एक चीज़ समझना चाहता हूँ शशांक आपसे।
जी।
साहू समाज के लड़के की हत्या हुई, ताम्रध्वज गृह मंत्री रहते हुए और साहू रहते हुए वहाँ पे नहीं गए, साहू समाज के वोटरों में इसको लेके रंज होगा क्या?
जी। जी। बिल्कुल होगा।
होगा।
और
तो इनको जो साहू समाज का समर्थन पिछली बार मिला होगा वो एक वजह और थी, साहू समाज के लोगों को लग रहा था कि शायद ये मुख्यमंत्री बनेंगे, इसलिए भी समर्थन इनका ज़्यादा किया होगा और साहू दूसरे उम्मीदवारों को भी कांग्रेस को ज़्यादा कामयाबी मिली थी उस समय,
हाँ, बिल्कुल। समर्थन मिला, बिल्कुल बढ़ चढ़ के समर्थन उस समर्थन मिला था इस बार।
बढ़ चढ़कर समर्थन किया था उन्होंने, शायद बड़ी संख्या में साहू कैंडिडेट कांग्रेस के जीत गए थे, ऐसा ही था पिछली बार।
जी बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन समस्या ये है, मतलब इस ताम्रध्वज के पक्ष में ये है कि वो अपनी हद तक समाज के लोगों में नाराज़गी को दूर करने में कुछ हद तक कामयाब दिख रहे हैं।
ऐसा।
हाँ तो
लेकिन भाजपा ने ईश्वर साहू को कैंडिडेट बना दिया है। अमित शाह कम से कम दो सभा में ईश्वर साहू को सामने खड़ा कर चुके हैं।
जी।
उन्होंने ईश्वर साहू को एक प्रतीक के रूप में बना दिया है कि ये ये बेइंसाफ़ी का एक प्रतीक है, ये इसके साथ बेइंसाफ़ी हुई है।
अब मैं इसमें से छोटी सी एक जानकारी अभी हाल का दे रहा हूँ। विधानसभा चुनाव के ठीक पहले एक जिला पंचायत के चुनाव हुए थे।
हम्म। हाँ।
जिला पंचायत सदस्य का वो करीब करीब तीस चालीस गांव के आसपास का रहता है संख्या, अभी हुआ
हाँ। अभी अभी हुआ था। हाँ।
करीब करीब चार पाँच महीना पहले।
हम्म।
तो ये इस घटना बीरनपुर घटना के बाद तो ये माना, हालांकि दोनों साहू कैंडिडेट थे, दोनों ही पक्ष, दलीय आधार पे तो होता नहीं जिला पंचायत का चुनाव, लेकिन दोनों काम दोनों जुड़ जाते हैं, कांग्रेस में भी और भाजपा में।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। लेकिन लेकिन दोनों के साथ जुड़ जाता है लेबल कि ये कांग्रेस का है, भाजपा का है।
इन सब के बावजूद, इस सब के बावजूद ताम्रध्वज वो जिला पंचायत कब्जा करने में कामयाब रहे, समर्थक।
ऐसा ऐसा।
हाँ, तो मजबूत व्यक्ति हैं।
यानी वो साहू समाज का वैसा नाराजगी आप जो चुनाव बोल रहे हो कुछ महीने पहले का जिला पंचायत का, उसमें सामने नहीं आई ऐसा।
जी। नहीं आए, बिल्कुल।
और अभी भी ये साहू समाज के लड़ने वाले कैंडिडेट में सबसे वरिष्ठ हैं।
वरिष्ठ हैं।
लेकिन मुझको जो दुर्ग के लोगों से कल जानकारी मिली है, इस इलाके के जो वाकिफ़ लोग हैं उनसे जानकारी मिली है कि यहाँ मुकाबला काफ़ी कड़ा हो गया है।
जी। जी।
भाजपा ने मेहनत की है, यहाँ पे मुकाबला कड़ा हो गया है, यहाँ ऐसा सुन रहा हूँ मैं।
जी। जी बिल्कुल, मैं बता रहा हूँ कि पहले जैसे आसान नहीं रह गया है मुकाबला, कड़ा कड़ा ही है उनके लिए इस जीत के बावजूद भी, क्योंकि वो दलीय आधार पे तो था नहीं।
हाँ। हाँ हाँ। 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 मुझको ये भी कहा गया कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की जो पाटन कॉन्स्टिट्यूंसी है उसमें भी साहू वोट है, तो वहाँ मुख्यमंत्री ताम्रध्वज साहू को लेके गए, उनसे वहाँ पे प्रचार करवाया और मुख्यमंत्री के बेटे जो हैं वो दुर्ग ग्रामीण में ताम्रध्वज की कॉन्स्टिट्यूंसी में गए, वहाँ कुर्मी समाज के लोगों के बीच प्रचार हुआ।
जी। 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 बिल्कुल।
ये अच्छी बात है, दोनों गुटबाजी करें उसके बजाय दोनों ने एक दूसरे का साथ दिया है साहू कुर्मी वोटरों के बीच में, तो ये दोनों कैंडिडेट को मजबूत करने वाली बात है इस।
हाँ। साथ दिए, बिल्कुल। जी। एक तरह से मुख्यमंत्री चयन के बाद से ही और ख़ास करके पिछले कुछ महीनों से थोड़ा मतभेद की जानकारी तो आ रही थी, तो ये ज़रूरी था कि एक दूसरे को सहयोग करो, एक गलतफहमी दूर करने की या दिख वो करने का।
हम्म। हाँ। सहयोग करें, लेकिन फिर भी बड़ा टकराव सामने नहीं आया, कोई बड़ा टकराव, गुटबाजी सामने नहीं आई।
माना बड़ा टकराव सामने नहीं आया। जी। जी।
यानी भूपेश बघेल और टी एस सिंहदेव में जो टकराव चलते रहा, उस टकराव में मेरा अंदाज यह है, आप ज़्यादा जानते होंगे कि ताम्रध्वज साहू ने दोनों से बराबर की दूरी रखी, कभी गुटबाजी में शामिल तटस्थ रहे वो, ऐसे ही था।
जी। बिल्कुल तटस्थ रहे हो। बिल्कुल बिल्कुल।
इन दोनों में से किसी एक का साथ देना, गुटबाजी करना, ये नहीं किया उन्होंने।
किसी नहीं दिया। बिल्कुल जी।
तो पार्टी की नज़रों में इनकी ये खूबी आई होगी, लगता है आपको?
बिल्कुल बिल्कुल।
कांग्रेस पार्टी में कुछ मायने रखता है ये
जी, इसी कारण वो अभी राष्ट्रीय स्तर पे पदाधिकारी भी बने हुए हैं अभी।
ऐसा?
हाँ।
चलिए, एक सीट पे इससे ज़्यादा चर्चा ठीक नहीं है, देखते हैं क्या होता है ताम्रध्वज साहू का।
अब हम आते हैं आज की चर्चा की आखिरी, चौथी और आखिरी सीट इस एपिसोड की, जिसमें पाटन विधानसभा।
जी।
पाटन विधानसभा में कांग्रेस के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल कांग्रेस के कैंडिडेट हैं। भाजपा के विजय बघेल जो कि वहाँ से विधायक रह चुके हैं, जो कि उस इलाके के सांसद हैं, दुर्ग के सांसद हैं, उसी में आता है ये विधानसभा क्षेत्र भी।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
भूपेश बघेल और विजय बघेल के बीच चाचा भतीजे का रिश्ता है, लेकिन अभी एक इंटरव्यू देख रहा था मैं जिसमें भूपेश बघेल ने साफ कर दिया था कि चाचा भतीजे का रिश्ता बोलना जो है ये फिजूल की बात है। विजय बघेल ने अपनी बेटी की शादी में हम लोगों को बुलाया भी नहीं था, ऐसा उन्होंने कहा है। ऐसा उनका एक इंटरव्यू छपा हुआ मैंने देखा है, एक भरोसेमंद अखबार में उन्होंने कहा था। खैर, यहाँ पे जनता कांग्रेस से अमित जोगी है। ये बड़ा बड़ा ही दिलचस्प ट्रायंगल है ये। अमित जोगी जो हैं अजीत जोगी के वारिस हैं। आज अजीत जोगी की बनाई हुई जोगी कांग्रेस के ये अकेले करता धरता हैं सबसे बड़े, और ये दम खम के साथ में वहाँ उतरे हुए हैं। घर घर जाके कहीं खीर खा रहे हैं, कहीं कुछ खा रहे हैं। मुझको ये पाटन के घर घर में जाके अमित जोगी जितना कुछ खा रहे हैं रोज, मुझको लगता है चुनाव में उनको वोट चाहे जितना भी मिले, वजन इनको चार पाँच किलो मिल जाएगा कल शाम तक, ऐसा मुझको लगता है।
बिल्कुल।
कहीं काकी खीर खिला रही है, कहीं कुछ खिला रही है, ऐसा घर घर जाके ये खा रहे हैं। अपार क्षमता के धनी हैं ये खाने के मामले में, ऐसा मुझको पाटन में उन्हीं की पोस्ट की हुई फोटो से दिख रहा है, मुझको अलग से नहीं मालूम है। यहाँ पर हमर राज पार्टी जो कि कांग्रेस से अलग होकर अरविंद नेताम ने सर्व आदिवासी समाज नाम के आदिवासी संगठन को राजनीतिक दल में जब बदला है हमर राज पार्टी, उसके बी एस राउटे जो कि शायद एक भूतपूर्व अधिकारी है, ये भी यहाँ से हमर राज पार्टी में गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के संदीप पाल है।
बिल्कुल।
पाटन विधानसभा, जैसे कोई दिल्ली से कहीं से साउथ से कोई जर्नलिस्ट आते हैं, आके मुझसे पूछते हैं, उनकी पहली दिलचस्पी रहती है मुख्यमंत्री की कॉन्स्टिट्यूंसी कैसे जा सकते हैं। मैं कहता हूँ बहुत आसान है, रायपुर शहर और मुख्यमंत्री की कॉन्स्टिट्यूंसी के बीच में कुल एक पुल है जिसको पैदल भी आप पंद्रह सेकंड में पार कर सकते हो, गाड़ी से जाओगे तो पाँच सेकंड लगेगा पार करने में। छोटा सा नदी के ऊपर पुल है, वहाँ से पाटन कॉन्स्टिट्यूंसी चालू हो जाती है।
बिल्कुल।
भूपेश बघेल न केवल पाँच साल से वहाँ मुख्यमंत्री रहे हुए हैं, बल्कि इसके पहले भी वहाँ से विधायक वो रहे हुए हैं।
जी।
उनका घर भी इसके पास में ही लगा हुआ है, भिलाई में, कोई दूर नहीं है इस इलाके से।
बिल्कुल।
विजय बघेल, विजय बघेल का घर भी शायद इसी कॉन्स्टिट्यूंसी के उरला गांव में आता है, या तो कॉन्स्टिट्यूंसी में ही है, लगा हुआ है गांव।
जी। जी।
और अमित जोगी रायपुर में है, लेकिन अमित जोगी पूरे नब्बे विधानसभा क्षेत्रों में है। अभी तो हेलीकॉप्टर से लगातार वो दौरा कर रहे हैं। तो जैसे एक कहावत है पुरानी, सबय भूमि गोपाल की, तो वैसा अभी पूरा प्रदेश ही अमित जोगी का है, इस तरह से माहौल दिख रहा है।
जी।
क्या लगता है शशांक, पाटन विधानसभा में?
पाटन में अमित जोगी के आने से थोड़ा सा मुकाबला अलग तरीके से हो गया है।
हम्म।
और हमें पाटन में सतनामी समाज और गोंड आदिवासी समाज, ये दोनों को मिला दे तो कुल मतदाता होंगे करीब करीब पैंतालीस हज़ार के आसपास
हाँ। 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 सतनामी समाज और आदिवासी समाज के पैंतालीस हजार।
आदिवासी समाज के। जी, दोनों मिला के।
अच्छा। हाँ।
तो और सबसे ज़्यादा उतनी संख्या करीब करीब साहू समाज की है, दूसरे उसके नंबर पे कुर्मी समाज के वोटर हैं।
हाँ। हाँ।
पहले हम चर्चा कर चुके हैं, ये सीट परंपरागत रूप से कुर्मी समाज की मानी जाती रही है।
हाँ।
एक नाइन्टी में छोड़ दीजिए, कैलाश शर्मा विधायक बने थे, बाकी ज़्यादातर तो ये रहे।
हाँ। बिल्कुल।
और इन सब के बावजूद यहाँ त्रिकोणीय स्थिति पहले भी निर्मित होती रही है।
ऐसा?
हाँ, केजूराम वर्मा दो बार निर्दलीय विधायक तो रहे ही हैं, और बाद में 2003 में विजय बघेल एनसीपी से लड़े थे चुनाव,
हाँ हाँ। अच्छा।
तो दूसरे स्थान पे थे भाजपा, तीसरे विद्या विद्याचरण के साथ चले गए थे और भाजपा तीसरे नंबर पे चली गई थी।
यानी विद्याचरण के साथ थे उस समय वो। हाँ। ऐसा?
जी, फिर ये भाजपा में आ गए।
हम्म।
रमेश बैस के सगे मतलब सगी भांजी इनके लिए ब्याही गई है, विजय बघेल हाँ भांजी है, हाँ करीबी रिश्ता है।
हाँ, विजय बघेल की पत्नी जो है वो रमेश बैस की भांजी है, करीबी रिश्ता है। हम्म।
तो अब मुकाबला चूँकि ये दो तीन बार तो नगर पालिका अध्यक्ष रहे हैं विजय बघेल, सांसद भी हैं, विधायक भी रहे, संसदीय सचिव तो रहे हैं।
हम्म। हाँ। ये भी चप्पा चप्पा जानते हैं और भूपेश बघेल भी जानते हैं।
तो अच्छा, और दोनों एक साथ राजनीति शुरू किए, हम उम्र हैं, राजनीतिक प्रतिद्वंदिता शुरू से रही है और वो खूब मेहनत भी कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। हम्म।
अब ये जनता कांग्रेस से जो अमित जोगी हैं आए हैं, आपको याद होगा कि अजीत जोगी अपने विरोधी हो कि हाँ कुछ ना कुछ ऐसा पैच छोड़ के रखते थे।
हम्म। एक छोड़ के रखते थे, छोड़ के रखते थे।
मुझे याद आ रहा है कि वो 2008 के चुनाव में बाहर नहीं, पार्टी के भीतर के, पार्टी के बड़े विधायक, हाँ छोड़ के रखते थे।
विरोधी यानी विपक्षी पार्टी के नहीं, पार्टी के भीतर के जो हैं, हाँ, वहाँ छोड़ के रखते थे।
2008 में चुनाव हराने में उनकी बड़ी भूमिका थी, खुला हाथ उन्होंने शिकायत विकायत भी की थी।
बिल्कुल। हाँ।
खैर, इसके अलावा जब प्रदेश अध्यक्ष बने bhupesh baghel, तो पहले लोकसभा, फिर म्यूनिसिपल के चुनाव, फिर पंचायत के चुनाव हुए।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
तो भी मेरे याद आ रहा है 2000 पंचायत पंचायत के चुनाव में, जिला पंचायत के चुनाव में एक कांग्रेस ने एक समर्थित प्रत्याशी घोषित किया था, अपना समर्थन दिया था, उससे परे एक अलग कैंडिडेट खड़ा करवाया जोगी जी ने, राकेश ठाकुर नाम है, और जो अधिकृत प्रत्याशी को जोगी जी के कैंडिडेट ने दस हज़ार वोट से हराया था।
हाँ। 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 जोगी जी ने। हाँ। हम्म। ऐसा?
जी
यानी पार्टी से ज़्यादा दमखम इनका था वहाँ पर, जोगी जी का।
जी बिल्कुल। तो कुल मिला के उनकी दखल रही है।
हम्म।
और उसके बाद ये हुआ कि बाद में जनता कांग्रेस बने तो ज़्यादातर जनता कांग्रेस जो जोगी जी के लोग थे सब साथ इनके साथ आ गए, भूपेश बघेल के साथ।
अच्छा।
तो वो स्थिति नहीं रही। फिर भी पार्टी के लिए फिर भी पिछले विधानसभा चुनाव में शकुंतला साहू उम्मीदवार थी जनता कांग्रेस से, वो करीब करीब साढ़े तेरह हज़ार वोट पाई थी, मिले थे उनको।
पाटन के इलाके में। हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
तो ये सबको देखते हुए अमित जोगी उतरे हैं संगठन में,
जोगी पार्टी को तेरह हजार वोट मिले थे पाटन से ही पिछले चुनाव में।
बिल्कुल माटन से, बिल्कुल।
अच्छा।
तो अब इन सबको देखते हुए अमित जोगी उतरे हैं दमकम के, मीडिया का ध्यान पूरा अपने ऊपर ले के रखें, ये क्या कर रहे हैं, सुर्खियों में हैं
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। मेरे जैसा व्यक्ति देख रहा है कि वो कौन से काकी के यहाँ खीर खा रहे हैं, किसके यहाँ क्या खा रहे हैं, मैं देख रहा हूँ रोज उनको।
जी। अच्छा, तो ये बूथ मैनेजमेंट के मामले में अमित जोगी बहुत तेज हैं, मुलाकात मुकाबला इनका बहुत आ, वो है।
हम्म।
अमित के साथ ये है कि अमित खास करके उन्हीं इलाकों में ज़्यादा ध्यान केंद्रित कर रहे हैं जहाँ सतनामी समाज या आदिवासी समाज के वोटर हैं, और यहाँ उतना स्कोप है कि एक अच्छा खासा वोट पा सकते हैं।
ठीक है। ये मुझको बतलाओ आप, साफ साफ बात करूं मैं, अपन घुमा फिरा के क्यों बात करें, मुख्यमंत्री की सीट है इसलिए बहुत लिहाज करके बात करें ज़रूरी नहीं है।
जी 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 जी
यहाँ अमित जोगी जितने भी वोट पाएंगे, पिछले तेरह हजार तो आप बतला रहे हैं जोगी कांग्रेस को पिछली बार मिला था, हो सकता है अमित जोगी को उससे ज़्यादा मिल जाए।
जी जी।
हालांकि मैं इनके जीतने हारने से मैं कुछ टिप्पणी नहीं कर रहा, हर कैंडिडेट का हक है बराबरी से जीतने का।
जी। जी।
आपको क्या लगता है अमित जोगी को जितने वोट मिलेंगे उसमें कांग्रेस का नुकसान ज़्यादा होगा कि भाजपा का?
जी। मुझे लगता है कांग्रेस का ज़्यादा नुकसान होगा।
ऐसा।
आ, लेकिन इसमें एक वहाँ पे पैच भी था जो बसपा वसपा या दूसरों सतनामी समाज के दूसरों को भी मिलता रहा है, वो वोट इनको मिल सकते हैं अमित को, लेकिन बसपा के वोट नहीं पड़ता।
हम्म। हम्म। लेकिन वो तो बसपा के वोट मिलेंगे, उससे कांग्रेस भाजपा में फर्क नहीं पड़ रहा। मैं कांग्रेस और भाजपा में अंदाज लगाना चाह रहा हूं, अमित जोगी किसको ज़्यादा बड़ा डेंट लगाएंगे, जो चुनावी सवाल पूछा जाता है।
जी। जी। वो तो स्वाभाविक है कि कांग्रेस को ही को लगाएंगे।
कांग्रेस को लगाएंगे। और भूपेश बघेल का पिछली बार लीड कितनी थी?
अट्ठाईस हज़ार। अट्ठाईस हज़ार हाँ
अट्ठाईस लीड काफ़ी थी। दूसरा पाँच साल में उन्होंने काम अंधाधुंध कराए हैं वहाँ पे।
खूब खूब काम किए हैं, हर गांव में कुछ ना कुछ सड़कें काफ़ी आप देखेंगे नया रायपुर।
मैं भिलाई आते जाते देखता हूँ कि वहाँ सड़कें फोर लेन जैसी सड़क बन गई। हालांकि पिछली बार जब मैंने बात कही, किसी ने मुझको फ़ोन करके याद दिलाया, किसने याद दिलाया मैं भूल रहा हूँ, किसी ने याद दिलाया कि जिन सड़कों की आप बात कर रहे हैं ये रमन सिंह सरकार के समय मंजूर हुई थी, जिस पे काम अभी हुआ है, ये नया मंजूर सड़क नहीं है, ऐसा किसी ने मुझको कहा। मैं उतने बारीकी में नहीं जा रहा हूँ, लेकिन मेरा मानना है कि पाटन में काफ़ी काम हुआ है, कुछ नई चीज़ें वहाँ पे शुरू हुई हैं।
जी। काम करो। हार्टिकल्चर यूनिवर्सिटी, हलवर पार्क, हर तरह की योजनाएँ वहाँ लॉन्च की
और मुझको लग रहा है कि रायपुर के तुरंत बाद अगर कोई इलाका रियल इस्टेट के मामले में, ज़मीन, मकान, फ्लैट, इसके मामले में सबसे तेज़ी से आगे बढ़ रहा है तो वो पाटन का इलाका है, अमलेश्वर का।
हम्म। बिल्कुल। पाटन का इलाका, बिल्कुल।
पाटन कॉन्स्टिट्यूंसी में जो पहला गांव पड़ता है रायपुर से लगा हुआ अमलेश्वर, वहाँ सबसे ज़्यादा तेज़ी से रियल इस्टेट का मार्केट बढ़ रहा है।
जी।
सारे बड़े-बड़े बिल्डर वहाँ जा ही रहे हैं।
जी।
रायपुर शहर के अधिकांश बड़े-बड़े बिल्डर ने एक ना एक प्रोजेक्ट वहाँ शुरू कर लिया है, ऐसा ही है?
बिल्कुल। अच्छा, bhupesh baghel प्रचार में बहुत कम गए हैं अपने क्षेत्र में, एक बार दो बार गए हैं, बाकी वो पूरे प्रदेश भर में थे।
हम्म। हम्म।
वो अपनी जीत के अपने मार्जिन को लेके आश्वस्त हैं, जबकि भाजपा वहाँ मेहनत काफ़ी कर रही है।
हम्म। हम्म।
राजनाथ सिंह वगैरह की भी काफ़ी सभा हुई थी और ताकत जो
हम्म। मुझको ऐसा क्यों याद पड़ रहा है कि कांग्रेस के किसी बड़े नेता की का कार्यक्रम भी पाटन में हुआ है?
हो चुका है वहाँ।
हाँ।
जी। राष्ट्रीय नेता मेरे ख्याल से पाटन में पहले जी।
कि किसी एक का हुआ है इसी चुनाव में, शायद ऐसा याद पड़ रहा है मुझको, उससे फर्क नहीं पड़ता।
जी। जी।
मुख्यमंत्री बहुत बड़ा कैंडिडेट होते हैं, bhupesh baghel जैसे ताकतवर कैंडिडेट कम रहते हैं, विजय बघेल जैसा तजुर्बा कम लोगों का रहता है।
जी।
अमित जोगी जो हैं ये एक बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल, जिनके बारे में ज़्यादा भविष्यवाणी नहीं की जा सकती।
अब ये देखना है कि ये अपने पिता की गैर मौजूदगी में चुनाव लड़ रहे हैं, तो वो कितना ट्रांसफ़र करा पाते हैं, कर पाते हैं, वो हो पाता है, वो ये देखना है।
हाँ। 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 हाँ।
ये इनकी खुद की भी परीक्षा की घड़ी अमित की।
मेरी भी परीक्षा की घड़ी हो सकती थी पाटन, अगर मैं पाटन का वोटर रहता तो मैं आपको बतला देता हूँ।
जी।
bhupesh baghel के पिता के समय से मेरा परिचय है, उनके पिता जब थे और bhupesh baghel नहीं थे राजनीति में, तब से उनका परिचय है। bhupesh baghel मेरा निजी रूप से सम्मान करते हैं, सार्वजनिक रूप से हमारा कोई ज़्यादा वास्ता नहीं पड़ता। विजय बघेल जो है, इनसे मेरे तीस साल पुराने पारिवारिक संबंध हैं, घर में आना जाना ऐसे पारिवारिक संबंध हैं। इनसे विजय भैया बोलता हूँ मैं इनको, हालांकि उम्र में बहुत बड़े नहीं होंगे, लेकिन मेरे इनसे ऐसे पारिवारिक संबंध हैं। तीसरी बात यह है, अमित जोगी, अमित जोगी की पत्नी जो है ऋचा जोगी, वो मेरे एक दोस्त थे प्रवीण राज साधु, उनकी बेटी है, वो नहीं रह गए प्रवीण राज साधु, इनकी शादी के पहले गुजर गए।
जी। जी। जी।
इस तरह से ये तीन कैंडिडेट जो हैं पाटन के, इन तीनों से मेरे पारिवारिक संबंध एक एक जनरेशन पहले के रहे हैं। अमित जोगी के पिता से मेरे संबंध रहे, bhupesh baghel के पिता से मेरे संबंध रहे, विजय बघेल से पारिवारिक संबंध मेरे आज भी हैं। गनीमत है कि मैं पाटन का वोटर नहीं हूँ, नहीं तो मुझको तय करने में बड़ी दिक्कत हुई रहती।
नहीं।
मैं अपना, मेरा कोई पूर्वाग्रह किसी कैंडिडेट के बारे में नहीं है, मैं पूरी तरह से एक राजनीतिक चर्चा कर रहा हूँ, लेकिन कोई ये ना कहे कि आपका ये पूर्वाग्रह इसके बारे में है, इसलिए मैंने साफ-साफ ये डिस्क्लेमर रख दिया कि भाई यहाँ के तीन कैंडिडेट से मेरे पारिवारिक संबंध रहे हैं या हैं, बड़े करीबी संबंध रहे हैं मेरे इन तीनों से।
जी।
और कुछ है पाटन के बारे में?
बस अब ये bhupesh baghel अपने लीड को लेके काफ़ी आश्वस्त है कि जितना अट्ठाईस हज़ार से उनसे बढ़ेगी।
ऐसा?
और ये अपने जीत, भाजपा वाले जीत की दावे कर रहे हैं, प्रधानमंत्री बोल चुके हैं कि मुख्यमंत्री हार हार रहा है, इस तरह की कोई टिप्पणी की थी उन्होंने।
हाँ। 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 हालांकि प्रधानमंत्री जो चुनावी सभाओं में जो बोलते हैं उसका कोई बहुत बुनियाद नहीं रहती है उसकी, ऐसा ही है ना?
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ,
तो अब देखना है कि क्या होगा, किस तरह का है। अब तो
ऐसा। चलिए, आज की ये चर्चा, ये एपिसोड हम यहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। हमने रायपुर ज़िले की एक और दुर्ग ज़िले की तीन सीटों पे ये चर्चा की है, धरसीवां, भिलाई, दुर्ग ग्रामीण और पाटन, इन पे चर्चा की है।
जी।
ये दो एपिसोड इसके पहले का और ये मिला के हमने आठ प्रमुख सीटों पे चर्चा की है जिन पे लोगों की उत्सुकता है। कल सवेरे यहाँ पे मतदान है, आप इसको देखिएगा, वोट डालने जरूर जाइएगा। रिकॉर्ड वोटिंग होनी चाहिए इन आठ सीटों पे, वरना हमारी इतनी मेहनत पूरी पानी में चली जाएगी। हम आपसे फिर मिलेंगे। आपको अगर हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं, हमारी बात अच्छी लगती है, इसको सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन की बटन दबाइए, लाइक कीजिए, नीचे टिप्पणी कीजिए, जो कुछ भी आपको लगता है। मेरी, मेरा जो निजी संबंध था मैंने बतला दिया, अब पूर्वाग्रह है कि नहीं है आप तय कीजिएगा। और वोट डालने जरूर जाइएगा, ये मेरी आज की आपसे आखिरी अपील है। फिर मिलते हैं।
नमस्कार, मैं हूँ सुदेशना रूहान। कैंसर रोगियों के साथ एक दशक से भी अधिक काम करते हुए मुझे मेरी सामाजिक जिम्मेदारी की बात समझ में आई और ये भी समझ में आया कि मतदान हमारे सबसे बड़े लोकतांत्रिक अधिकारों में से एक है। ये हमारी सामाजिक जिम्मेदारी भी है। तो आइए इस छत्तीसगढ़ विधानसभा के चुनाव में हम अपने लोकतांत्रिक अधिकार और सामाजिक जिम्मेदारी को पूरा करें, मतदान में भाग लें और न केवल स्वयं भाग लें बल्कि अपने आसपास के लोगों को भी प्रेरित करें ताकि वो चुनाव में भाग लें, मतदान करें और चुनें एक सही जनप्रतिनिधि को जो हमारे आज और आने वाले भविष्य को मजबूती प्रदान करें। धन्यवाद।